नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सागर और आप सभी का आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिग्गज मारुति सुजुकी के स्टॉक के बारे में, जहां पे चार्ट्स पे एक बहुत ही तगड़ा लंबे चार्ट पे एक ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई दे रहा है। आज के दिन की अगर हम क्लोजिंग की भी बात करते हैं स्टॉक की, आठ हजार रुपए के साइकोलॉजिकल लेवल के ऊपर फाइनली क्लोज होता हुआ दिखाई दिया स्टॉक। निफ्टी के टॉप गेनर्स में शुमार था, लगभग छह परसेंट का उछाल आज के दिन आता हुआ दिखाई दिया। चार सौ सैंतीस रुपए पचासी पैसे की उछाल के साथ निफ्टी मारुति सुजुकी का स्टॉक जो है आज क्लोज होता हुआ दिखाई दे रहा है। हाई और लो की बात करें तो ओपनिंग होती हुई दिखाई दी थी छिहत्तर सौ के आसपास और वहीं पे इस स्टॉक ने आज अपना इंट्राडे लो बनाया और जहां से खुला वहीं से तेजी दिन भर लगती हुई चलती हुई दिखाई दी। आठ हजार साठ का इंट्राडे हाई लगता हुआ दिखाई दिया और आठ हजार रुपए के ऊपर क्लोजिंग होने में ये स्टॉक्स कामयाब रहा। वॉल्यूम भी जो थे वो तगड़े होते हुए दिखाई दिए, लगभग पच्चीस लाख सत्तावन हजार शेयरों का जो वॉल्यूम था वो आज के दिन देखने को मिला। दो हजार बीस करोड़ रुपए के आसपास की ट्रेडेड वैल्यू जो थी वो होती हुई दिखाई दी। फ्री फ्लोट मार्केट कैप भी आपको यहाँ पर लगभग एक लाख करोड़ के पार देखने को मिलेगा। सिंबल का जो पी है वो कहीं ना कहीं स्टॉक सत्तावन के पी पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अच्छा खासा जो वैल्यूएशन है यहाँ पे बढ़ता हुआ दिख रहा है। और आज के तेजी के अगर पीछे दो कारण की अगर हम यहाँ पे बात करने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों आपको पता है कि इस क्वार्टर के जो नतीजे हैं क्वार्टर थ्री के वो आने वाले हैं। उससे पहले कहीं ना कहीं जो पोजीशन है वो इस स्टॉक में बनती हुई दिखाई दे रही है। और जो दूसरा सबसे बड़ा कारण यहाँ पे निकलता हुआ दिख रहा है कि 10 तारीख के बाद से यहाँ पे इनकी गाड़ियों के जो दाम है वो बढ़ने वाले हैं। जैसा कि इन्होंने कहा था कि 10 जनवरी तक के जो प्राइस है वो यहाँ पे दिसंबर के प्राइस में ही गाड़ियाँ बिकेंगी और उसके बाद से फिर जो है इनके प्राइस हाइक होती हुई दिखाई देगी कार की, तो जिसके कारण इनके सीधे सीधे मार्जिन प्रॉफिटेबिलिटी पे सीधा असर आता हुआ दिखाई देगा। जो न्यूज़ जो थी मार्केट के लिए बहुत ही पॉजिटिव होती हुई दिखाई देगी। तो मार्केट इस चीज़ को मान के चल रहा है और बहुत लंबे समय के बाद जो है ये स्टॉक आठ हजार रुपए के लेवल को पार करने की कोशिश कर रहा है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इसके 52 वीक हाई की, तो आज यहाँ पे 52 वीक हाई लगता हुआ दिखाई दिया। हालांकि इसका ऑल टाइम हाई लगभग लगभग दस हजार रुपए के आसपास देखने को मिलता है। 52 वीक लो लगा था लगभग चार हजार रुपए का तीन अप्रैल के दिन। तो निचले लेवल से अगर आप देखते हैं तो ऑलमोस्ट स्टॉक डबल हो चुका है, यानी कि एक साल में स्टॉक यहाँ पे आपको डबल रिटर्न देता हुआ दिखाई दे रहा है। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन की भी अगर हम बात करते हैं तो पच्चीस लाख सत्तावन हजार शेयरों के टोटल पोजीशन में से छह लाख अट्ठाईस हजार शेयरों की यहाँ पे डिलीवरी उठाई गई है। लगभग लगभग पच्चीस परसेंट डिलीवरी परसेंटेज जो है यहाँ पे आपको काउंट होता हुआ दिख रहा है। तो ठीक ठाक परसेंटेज यहाँ पे इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि एवरेज वॉल्यूम जो होते थे लगभग कहीं ना कहीं स्टॉक के छह लाख सात लाख आठ लाख के आसपास के डेली के वॉल्यूम होते थे। तो उस हिसाब से आज यहाँ पे उतनी क्वांटिटी की तो डिलीवरी ही उठाई गई है, तो जो कि एक अच्छी खासी चीज कही जा सकती है।
स्टॉक के लिए भी। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे चार्ट पे कि किस तरीके के जो LEVELS है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो आपने देखा कि इससे पहले भी एक बार ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई दिया था चार्ट पे और उस टाइम भी लगभग 8000 के आसपास के लेवल लगते हुए दिखाई दिए। उसके बाद स्टॉक कहीं ना कहीं कंसोलिडेट हुआ, गिरावट आई थी लगभग seventy two seventy three hundred के आसपास जब इक्कीस दिसंबर के आसपास स्टॉक गिरता हुआ दिखाई दिया था। लेकिन उसके बाद फिर से आज एक लॉन्ग कैंडल हायर वॉल्यूम के साथ यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही है। इससे पहले जब तेजी आई थी तो वो दिन था लगभग तीन दिसंबर का, जब ऑटो सेल्स के नंबर आते हुए दिखाई दिए थे। उसके बाद यहाँ पे स्टॉक भागता हुआ दिखाई दिया था। तिहत्तर सौ के लेवल को यहाँ पे ब्रेकआउट देने के बाद वहां ब्रेकआउट आया था और अब फाइनली यहाँ पे जो क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस और क्लोजिंग बेसिस पे जो ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है वो लगभग 7800 के लेवल के पार होने के बाद देखने को मिल रहा है। तो ये बहुत ही तगड़ा ब्रेकआउट है। इससे पहले ये LEVELS अगर आप देखते हो चार्ट पे तो इससे पहले का ये जो लेवल था कहीं ना कहीं आपको 2018 में दिसंबर के आसपास देखने को मिला था, जिसके पार यहाँ पे स्टॉक आज फाइनली क्लोज होता हुआ दिख रहा है। जैसे कि आप चार्ट में यहाँ देख सकते हैं लगभग लगभग 7950 के आसपास का वो लेवल था। तो 8000 के ऊपर यहाँ पे एक अच्छे ब्रेकआउट आते हुए आपको इस चार्ट पे दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे अगर हम अब समझने की कोशिश करते हैं कि ये चार्ट में कहाँ तक टारगेट बन सकते हैं, तो यहाँ पे नौ साढ़े नौ हज़ार तक आपको यहाँ पे एक तरफा गिरावट जो थी वो साढ़े नौ हज़ार के लेवल से आसपास से देखने मिली थी। तो सीधे सीधे यहाँ तक अब कोई भी रुकावट आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। एक तरफा यहाँ पे हो सकता है आपको रैली बनती हुई दिखाई दे अगर मार्केट में अच्छा खासा उछाल आने की कोशिश होती है। अब ये होगा नहीं होगा ये मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन यहाँ पे जिस तरीके से आपने देखा लगातार यहाँ जिगजैग के पैटर्न में स्टॉक चलता हुआ दिखाई देता, हर एक लेवल पे कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस था 7500 के आसपास, 7300 के आसपास, 7100 के आसपास, तो हर लेवल के रेजिस्टेंस के आसपास कहीं ना कहीं स्टॉक कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। लेकिन अब फाइनली 8000 के ऊपर क्लोज होने के बाद इस स्टॉक के लिए एक रास्ता ऊपर की तरफ साफ होता हुआ दिख सकता है और आपको हो सकता है कि अगले कुछ महीनों में या रिजल्ट के आसपास, रिजल्ट के बाद अगर अच्छे रिजल्ट आते हैं यहाँ पे जिस तरीके से माना जा रहा है कि क्वार्टर थ्री जो है बहुत ही स्ट्रांग रह सकता है, क्योंकि पिछले साल की तुलना में जिस तरीके से यहाँ पे गाड़ियाँ बिकती हुई दिखाई दी है खासकर फेस्टिव सीजन में, वो बहुत ही इंकरेजमेंट वाले यहाँ पे नंबर आते हुए दिखाई दिए। पिछले तीनों महीनों के जो नंबर है अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर के, वो पिछले साल की तुलना में बेटर रहे हैं। तो आपको जो क्वार्टरली रिजल्ट है वहाँ पे कहीं ना कहीं अच्छा एक्सपेक्टेशन देखने को मिलेगा और इस एक्सपेक्टेशन में यहाँ पे पोजीशन जो है वो अभी से बनते हुए दिखाई दे रही है। तो ये जो टारगेट से हो सकता है आपको रिजल्ट या उसके आसपास कहीं ना कहीं देखने को मिल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आप जब कभी भी कोई निवेश करें तो प्रॉपर स्टडी, अपनी प्रॉपर एनालिसिस जरूर करें। यहाँ पे मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि कहाँ पे चार्ट में ब्रेकआउट होता है, कहाँ पे ब्रेकआउट हो सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है, किस लेवल के आसपास स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या आपके वहाँ पे टारगेट्स होने चाहिए। तो अगर यहाँ पे हम बात करें टारगेट्स की तो यहाँ पे स्टॉप लॉस भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, यहाँ पे जो कि समझने वाली चीज़ है। अगर हम यहाँ स्टॉप लॉस की बात करते हैं तो यहाँ पे जो जिस तरीके की तेजी आज हुई है, छोटा स्टॉप लॉस यहाँ पे रखा नहीं सकता, लेकिन फिर भी यहाँ पे अगर जो बहुत ही छोटा स्टॉप लॉस चाहते हैं तो प्रीवियस जो सपोर्ट लेवल था लगभग 7800 के आसपास, वहां के आसपास आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रख सकते हैं। और थोड़े लॉन्ग टर्म वाले जो हैं इन्वेस्टर्स या फिर ट्रेडर्स जो तो 7500 के आसपास के स्विंग लो जो यहाँ पे बनते हुए दिखाई देते हैं बीच में, उसके आसपास आप यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस रखते हैं तो डेफिनेटली आपको फिर एक अच्छा खासा जो है वो आप यहाँ पे राइड कर सकते हैं। रैली को अगर राइड होती है तो अपने अपने स्टॉप लॉस को फिर उसके हिसाब से जितनी तेजी स्टॉक में बनती हुई दिखाई दे रही है उस हिसाब से आप अपने स्टॉप लॉस को भी ट्रेल करके ऊपर की तरफ खींच सकते हैं और आपको अच्छा खासा फिर जो है मुनाफा वहाँ पे देखने को मिल सकता है, या फिर आप वहाँ ऊपर में प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। इस स्टॉक ने कहीं पे भी ट्रेंड लाइन को नीचे की तरफ वायलेट नहीं किया। अगर आप यहाँ देखेंगे तो परफेक्ट ट्रेंड पे स्टॉक कहीं ना कहीं चलता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पे खतरे की गुंजाइश तब तक नहीं है जब तक ये इस ट्रेंड लाइन को नीचे की तरफ सपोर्ट की जो ट्रेंड लाइन है उसको तोड़ नहीं देता। अगर यहाँ पे तोड़ता है तब यहाँ पे कोई रिवर्सल के संकेत आते हुए दिखाई देंगे, यानी कि अगर ये स्टॉक पचहत्तर सौ बहत्तर सौ के नीचे जाने की कोशिश करता है और रिवर्सल के संकेत देता है तब फिर आपको लगेगा कि ये स्टॉक में कहीं ना कहीं फिर से करेक्शन जो है गहराती हुई दिखाई देगी। लेकिन जिस तरीके का मूड और माहौल दिखाई दे रहा है, मार्केट्स लगातार हर दिन नए पे नए हाई लगाता हुआ दिख रहा है और कहीं ना कहीं मार्केट बजट के रैली के प्री बजट रैली के मूड में चलता हुआ दिख रहा है। तो मार्केट में जिस तरीके की बज चलती हुई दिखाई दे रही है कि यहाँ पे मार्केट शायद बजट तक चौदह आठ सौ से पंद्रह हज़ार के लेवल को छू सकता है और सेंसेक्स भी जो है पचास हज़ार के लेवल को छूता हुआ शायद आपको दिखाई दे सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो उस कंडीशन में इस स्टॉक में भी आपको पाँच से दस परसेंट का जो रनअप है वो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। नियर टर्म में कहीं ना कहीं आठ हज़ार तीन सौ से आठ हज़ार पाँच सौ तक के टारगेट जो है वो इस स्टॉक में आसानी से आ सकते हैं। तो ये चीज़ इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं होगी। तो दोस्तों ये जो था आज का मारुति सुजुकी के चार्ट का एनालिसिस था कि किस तरीके से आपको किन LEVELS पे नज़र रखनी चाहिए, कौन से लेवल पे ब्रेकआउट यहाँ पे आज के दिन होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मैं दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये जो वीडियो है वो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you.